उनेसो असी के दसक और उनेसो नबे के दसक के आरम में उत्तर परदेश के आयोध्या में भगवान राम के जन्मा स्थान पर मंदी निर्मान के लिए हुए आंदोलन के कई गुमनाम नायक रहे हैं विवादित अस्थल पर 1909 में भगवान राम की मूर्ती रखने वाले योध्धा साधू और 1924 में धार्मिक एवं अध्यात्मिक नेताओं को एक जूट कराने वाले मिद्रु भासी सन्यासी से लेकर अंदोलन की जमीन तयार करने वाले एक पुर्व कॉंग्रेसी नेता और कार सेवा के लिए कोलकाता से अयोध्या आकर वहां पुलिस फाइरिंग में मारे गए दो भाईयों तक ऐसे कई लोग है जिन्हें मंदिर अंदोलन में उनके योगदान के लिए याद किया जाता है आईए उनमें से कुछ का परिचे करवाते हैं बैरागी अभिरामदास बिहार के परतीमा के प्रकटी करण के संबंद में सामने आया था इस संबंद में ततकारिन प्रसासन द्वारा दायर प्रात्मिकी में उन्हें मुख अभियुक्त बनाया गया था अयोध्या में वहा योध्धा साधू के नाम से जाने जाते थे हिंदू महासभा के सदस रहे दास अच 1881 में दिहांत हो गया अत्यांत्य अत्याधिमिक सन्यासी माने जाने वाले देवराहा बाबा के जन्मास्थान और वर्स के बारे में जानकारी रहसे ही बनी रही वह उत्तर परदेश के देवरिया में सरीव नदी के किनारे निवास करते थे उनके सिस्यों में भारत के प्रथम राश्टपती डॉक्टर राजेंदर परसाथ तथा इंद्रा गांधी राजीव गांधी और अटल बिहारी वाजपाई जैसे नेता सामिल रहे थे उन्होंने जनवरी 1984 में परियाग राज के कुम्भ में आयोजी धर्म संसद की अध्यक्षता की थी जिसमें विभीन हिंदू स प्रदायों के धार्मिक एवं अध्यात्मिक नेताओं ने मिलकर 9 नुवंबर 1989 को आयोध्या में राम मंदिर की नीव रखने का फैसला किया था कहा जाता है कि जब राजीव गांधी आधार सीला रखे जाने के बारे में उनकी सलाह और उनके आसिरबाद लेने गए तो राम देश व्यापियों अभ्यानों को आर्रम करने में अहम भूम का निभाई थी जिनमें सीला पूजन कारेकरम भी सामिल था जिसके तहाद तील नाक से अधिक इटे आयोध्या पहुंचाए गई थी पिंगले हमेशा पर्दे के पीछे काम करना पसंद करते थे और वह उन पर्मुक संस्था राम जन्म भूमी नियास समीती के भी अध्यक्ष थे जिसने इस अंदोलन में एक महत्पूर्ण भूमी का निभाई उनका भचपन का नाम किरिपासी विष्च था वह उत्तर परदेश के गोर्चा पीट के महंत दिग विजयनात के अनुयाई बन गए और जीत विद्वन्स मामले में उने भी आरोपी बनाया गया था स्वामी वामदेव गोर्चा के लिए बेहत समिर्पित मिद्रु भासी सन्यासी वामदेव ने उन्यसों चावरासी में जैपूर में आयोजित एक अखिल भार्तिय सम्मेलन के जर्ये तमाम हिंदू धार्मिक और किया था जब मुलायम सी यादव सरकार के आदेश पर पुलीस द्वारा की गई गोली बारी में उनमें से कईयों की मौत हो गई थी विद्धावेस्था के बावजूद वच्छा दिसम्मर 1992 को आयोध्या में मौजूद थे जब बाबरी महजीत को ढाया गया था स्री भूमी अंदोलन के अग्रेनी नेताओं में से थे वह 1912 से 1984 तक उत्तर प्रदेश के पुलीस महा निदेशक बने रहे सेवा निर्वित के बाद वह 20 हिंदू परिशत से उसके उपाधक्ष के रूप में जुड़ गए उन्होंने आयोध्या में कार्शेवकों के अंदोलन की रनीती बनाने और वी एचपी के विभिन जना अंदोलन के कारेकरम को अंतीम रूप देने में परमुक भूमी का निभाई थी उन्हें 1990 में आयोध्या में कार्शेवा के दवरान राम जन्म भूमी अंदोलन में भाग लेने के लिए गिरपतार किया गया था वह 1991 में उद्धमी परिवार की संतान डालमिया 1992-2005 तक वी एचपी का अध्यक्ष रहे थे प्रचार से दूर रहने वाले डालमिया राम जन्म भूमी अंदोलन के परमुक नेताओं में से थे जब 1985 में स्री राम जन्म भूमी न्यास का गठन हुआ था तो उन्हें संगठन का कोसा अध्यक्ष बनाय गया था बाबरी मस्जीद के विद्वन्स के बाद उन्हें भी ग्रेपतार किया गया था दाउद द्याल खन्ना राम जन्म भूमी मुक्ति यग समीती के महासचीव के रूप में खन्ना ने मंदिर अंदोलन का आधार तयार करने में अहम भूमी का निभा उनकी पहल राम जन्म भूमी अंदोलन की सुरुवात के लिए महतुपुर्ण उत्प्रेरक साबित हुई उन्होंने सितंबर 1984 में बिहार के सितामडी से मंदिर अंदोलन के लिए पहली यात्रा में से एक की अगवाई की थी कोठारी बंधु रामकुमार कोठारी और सरत कुमार कोठारी सगे भाई थे जो अक्टूबर 1990 में कार सेवा में भाग लेने के लिए आयोध्या आये थे कोलकाता के निवासी कोठारी बंधुों के अलावा उनके माबाप की कोई और संतान नहीं थी उन्होंने कार सेवकों के पहले जथे के सदर्से के रूप में 30 अक्टूबर 1990 को आयोध्या में कार सेवा की थी दो दिन बाद 2 नोवंबर को कार सेवा के ही दोरान पुलिस ने दोनों को बिल्कुल करीब से गोली मार कर खत्म कर डाला मौत के समय रामकुमार 23 साल के और सरतकुमार महज 20 साल के थे कोठारी बंधियों की हत्या ने देश भर के हिंद्गों को आक्रोसित कर दिया था दोनों को राम जन्म भूमी अंदोलन में नायकों और सहीदों का दर्जा परात हुआ उनकी सहाधत ने 1990 के दसक में बड़ी संख्या में युवाओं को मंदिर अंदोलन से जुड़ने में एक परमुक उत्तर प्रेरक का